Hello students, welcome to the channel online study with DK. मैं नीलम, जिनके साथ आप मैथ्स के प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करते हैं। अब हमारा जो पेपर नंबर सिक्स है, इससे पहले हम पांच पेपर हल कर चुके हैं। यदि आपने वह पेपर नहीं देखे हैं तो वह पेपर ज़रूर से ज़रूर देखें, और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपकी प्रैक्टिस और अच्छे से हो जाए और बहुत जल्दी आपके REET CTET exam आने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वह है, एक खंबे का चार बटे सात भाग कीचड़ में धंसा है। जब धंसे हुए का एक बटे तीन भाग बाहर खींचा जाता है तो पाया गया कि आठ मीटर का खंबा अभी भी कीचड़ में है। खंबे की पूरी लंबाई क्या होगी? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन जो दिया है इसमें एक खंबे का कुछ भाग है जो कीचड़ में है, बाकी का भाग बाहर है, और टोटल जो भाग देखा गया कि कीचड़ में कितना शेष रह गया। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर देखना है कि धंसा हुआ भाग कितना है, बाहर भाग कितना है, बचा हुआ भाग कितना है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि एक खंबे का चार बटे सात भाग कीचड़ में है। जब ये जो चार बटे सात भाग का एक बटे तीन भाग बाहर खींचा जाता है, मतलब एक बटे तीन भाग, मान लो सपोज कि ओवरऑल जो भाग है वन है, वन में से आपका वन बाय थ्री आपने बाहर निकाल लिया, तो अब जो बाहर है वो है दो बटे तीन। किसका दो बटे तीन है? जो कीचड़ में भाग है, और कीचड़ में आपका भाग कितना है? चार बटे सात टोटल भाग का और दो बटे तीन, और आपका बचा हुआ भाग कितना है कि जो कीचड़ में है वो है आठ मीटर। तो चार दूनी आठ आपका ये कैंसिल, तो x बराबर हुआ आपका ट्वेंटी वन मीटर। तो इस तरह के जो क्वेश्चन है मैक्सिमम एग्जाम में रिपीट किए जाते हैं, तो आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अवश्य करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं के मध्य बिंदु डी ई एफ निम्न में से कौन सा सत्य होगा? आप देख सकते हैं यहाँ पर ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें डी ई और एफ जो है इसकी भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाकर एक त्रिभुज बनाया गया है। तो इसके लिए आप हमेशा एक बात याद रखें, कितने भाग हैं? एक, दो, तीन और चार। चार भाग है, मतलब ये जो त्रिभुज है इसका जो चार गुना होगा वो इस डी ई एफ के बराबर होगा। ये बात आप हमेशा याद रखें, मतलब ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दो संख्याओं में से बड़ी संख्या का दो गुना छोटी संख्या के पाँच गुने से तीन ज़्यादा है तथा बड़ी संख्या के चार गुने और छोटी संख्या के तीन गुने का योग इकहत्तर है।
अब यहाँ पर मान लो एक संख्या x है और एक संख्या y है। मान लो मैंने बोला कि x बड़ी संख्या है और y आपकी छोटी संख्या है। अब बोल रहे हैं कि बड़ी संख्या का दो गुना छोटी संख्या के पाँच गुने से तीन ज़्यादा है। ये बात यहाँ पर आप बिल्कुल क्लियर है आपको स्टार्टिंग की टू लाइंस में कि दुगना है बड़ी संख्या का छोटी संख्या के पाँच गुने से तीन ज़्यादा है। फिर आपको बोला है कि यहाँ पर चार गुना किसका, बड़ी संख्या का और छोटी संख्या का तीन गुना का योग है इकहत्तर। अब आपको यहाँ से दो इक्वेशन मिल गई है, यहाँ पर है फोर एक्स, तो यहाँ पर टू का मल्टीप्लाई करें तो ये हो गया आपका ten y plus six plus three y is equals to आपका सेवेंटी वन। टेन वाई और ये thirteen y seventy one minus six होता है सिक्सटी फाइव, तो y is equals to तेरह पच्चे पैंसठ। अब y की वैल्यू यदि आपकी फाइव है तो x की वैल्यू आप पुट करके निकालेंगे जो कि होगी फोर्टीन, मतलब ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। देखिए क्वेश्चन में ही सब कुछ दिया था, हमने उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यदि ए और बी किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, बी और सी किसी काम को पंद्रह दिन में, सी और ए बीस दिन में कर सकते हैं, तो ए अकेले काम को कितने दिनों में करेगा। यहाँ पर बोला है ए और बी जो हैं किसी काम को कितने बारह दिनों में, तो एक दिन का काम एक बटे बारह। बी और सी जो है उसी काम को कितने पंद्रह दिनों में कर रहे हैं, सी और ए कितने बीस दिनों में कर रहे हैं। अब आपको जो है ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो देखिए इस तरह के जो क्वेश्चन हो सीधा सीधा आप इन सभी को जोड़ दें तो आपका होगा two A plus B plus C, मतलब ये A two A two B plus two C, two common हुआ। इन सभी को आप यहाँ पर ऐड करेंगे, एक बटे बारह प्लस एक बटे पंद्रह प्लस एक बटे बीस, सभी को एलसीएम लेके सॉल्व करना आता ही है, तो एक बटे दस हो जाएगा। तो A plus B plus C जो होगा आपका, इसका जो मान होगा आप एक बटे बीस कर देंगे। कैसे, ये दो आपका यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब आपको निकालना किसका मान है, ए का निकालना है, तो जहाँ पर ए नहीं है उस वाली इक्वेशन को इसमें से हम माइनस कर देंगे। तो a plus B plus C जो है आपका वन अपॉन ट्वेंटी है, तो बी प्लस सी कितना है वन अपॉन फिफ्टीन, दोनों को आप माइनस करेंगे, ये कैंसिल आपका a is equals to one upon twenty minus one upon fifteen. Again twenty और फिफ्टीन का आप एलसीएम लेंगे और सॉल्व करेंगे तो आपको ए की वैल्यू वन अपॉन थर्टी, मतलब ये तीस दिन जो हैं, तीस दिन में अकेला ए काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
किसी दो अंकीय संख्या के अंकों का गुणनफल छः है तथा उस संख्या में नौ जोड़ने से प्राप्त संख्या में अंकों के स्थान बदल जाते हैं, वह संख्या क्या है। देखिए जो दो अंकीय संख्या है इससे रिलेटेड हर एग्जाम में एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, तो हमें इस टाइप के क्वेश्चन करने आने चाहिए। अब मान लो बोला है कि कोई भी संख्या बनती है तो इस पैटर्न पे बनेगी टेन एक्स प्लस वाई। अब एक अंक ये हुआ, एक अंक आपका ये हुआ, तो यहाँ पर बोला है कि अंकों का जो गुणनफल है वह है आपका सिक्स है। और बोला है कि उस संख्या में, इस संख्या में नौ जोड़ने पर जो संख्या प्राप्त होती है अंकों के स्थान बदल जाते हैं। मतलब जब आपने नौ जोड़ा तो अंकों के स्थान एक्स जहाँ था वहाँ वाई हो गया, जहाँ वाई था वहाँ पर एक्स हो गया। अब आप इसे सॉल्व कर लें यहाँ से, तो आपके पास आ जाएगा nine x minus nine y और ये प्लस में नाइन इज इक्वल्स टू आपका ज़ीरो। अब यहाँ से हम x की वैल्यू y के टर्म में अगर निकालते हैं तो सिक्स अपॉन वाई। इस तरह के जो क्वेश्चन है आप सॉल्व करें, इक्वेशन फॉर्म में बन जाते हैं और इजीली सॉल्व भी हो जाते हैं। आप देखेंगे नाइन यहाँ से कॉमन है तो आपका six minus y square plus y is equals to zero. अब आपकी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, वर्गमूल इक्वेशन बन गई है, वर्ग समीकरण बन गई है। तो आप इस तरह के वर्ग समीकरण को हल कर सकते हैं। और हल करने के लिए आपको किस तरह से करना होगा, सबसे पहले तो हम यहाँ वाई स्क्वायर लिखेंगे, इस माइनस का मल्टीप्लाई किया तो ये अंदर भी आपका बाकी के नंबर्स में भी माइनस हो जाता है। अब आपको पता है कि क्या करना है, सिक्स मतलब मल्टीप्लाई करने पर सिक्स और माइनस करने पर वन आए, तो टू थ्री जा सिक्स, थ्री में से आपका टू जाता है तो आपका कितना आता है वन। और मैंने थ्री में क्यों माइनस लगाया, क्योंकि यहाँ पर माइनस है। अब y कॉमन लेंगे तो y minus three plus two y minus three. अब इस हिसाब से दो इक्वेशन आपके सामने आती है, y प्लस टू और y माइनस थ्री। आप निगेटिव नंबर को इग्नोर करते हुए y is equals to यदि थ्री लेते हैं तो x की वैल्यू आपकी टू होगी। तो अगर आप यहाँ पर टू रखेंगे तो ट्वेंटी प्लस थ्री आपका कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। तो इस तरह से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन की तीन क्रमागत गुणज संख्याओं का योग नाइन्टी नाइन है, ये गुणज होंगे। अब तीन क्रमागत संख्याएं जो होती हैं आपको लेना है x plus one, x plus two, x plus three, लेकिन ये सभी तीन के गुणज हैं, मतलब तीन की मल्टीपल हैं, तो तीन मैं सभी से कॉमन में लिख देती हूँ। इन सभी का जो योग है वो है नाइन्टी नाइन। इस थ्री से यहाँ डिवाइड करेंगे तो थर्टी थ्री हो जाएगा, वन टू थ्री।
थ्री एक्स हो जाएगा, दो और एक तीन और तीन छः हो जाएगा, तो three x is equals to thirty three में से सिक्स जाएंगे twenty seven and x is equals to nine. और यदि एक्स की वैल्यू नाइन है तो nine plus one ten, nine plus two eleven और नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व। लेकिन ये सभी तीन की गुणज होनी चाहिए, तो थर्टी, थर्टी थ्री और बारह दिया छत्तीस, मतलब आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट होगा। तो आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन हम किस तरह से हल कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन। यहाँ पर आपको fourteen upon thirty three, twenty one upon twenty two, forty two upon fifty five का महत्तम समापवर्तक एच सी एफ निकालना है। तो देखिए यहाँ पर भिन्न के फॉर्म में संख्याएं दी हैं। जब भी भिन्न के फॉर्म में संख्याएं दी होती हैं तब आप जो अंश होता है उसका आपको निकालना होता है एच सी एफ। अंश का अंश का आप निकालेंगे एच सी एफ और एल सी एम किसका निकालेंगे आप, हर का। तो इस कंडीशन में आपको मैं एच सी एफ और एल सी एम दोनों आपको आना चाहिए। यदि आपको एच सी एफ और एल सी एम आता है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं और मुझे इसका आप खुद ही सॉल्व करके देंगे, क्योंकि एच सी एफ और एल सी एम बहुत ही बेसिक टर्म है और यदि आपको नहीं आता है तो आप मुझे ज़रूर से ज़रूर बताएं ताकि मैं इस पर एक लेक्चर आपके लिए बना सकूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी एट नंबर, रुपये फिफ्टी सेवन और सेवेंटी फाइव पैसों का पैसों में मूल्य है। देखिए ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं और इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि फिफ्टी सेवन और सेवेंटी फाइव पैसे, तो फिफ्टी सेवन जो है रुपये हैं, अगर आप वन रुपये की बात करें तो कितने पैसे होते हैं, हंड्रेड पैसे होते हैं। तो फिफ्टी सेवन जो रुपए हैं, फिफ्टी सेवन रुपये में आपके कितने पैसे होंगे, फिफ्टी सेवन मल्टीप्लाई हंड्रेड, मतलब आपका फिफ्टी सेवन हंड्रेड होगा। अब बोला है सेवेंटी फाइव पैसे, तो ये भी आपके पैसे हुए, ये भी पैसे हुए, दोनों को आप जोड़ेंगे तो पाँच सात सात पाँच पैसे, ये ओवरऑल आपका पैसे में कन्वर्ट हो गया, जो कि है आपका ऑप्शन नंबर डी में। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। यदि किसी भी क्वेश्चन को समझने में या कोई भी फॉर्मूला या किसी भी मेथड में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है या होती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारा जो चैनल है सभी टीचिंग एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट मटेरियल प्रोवाइड करता है। और यदि आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है Online Study With Dk को, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं और वहां से आप हमारे नोट्स पीडीएफ के फॉर्म में ले सकते हैं। बाकी आप ज़रूर से ज़रूर इन सभी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें और हमारे पेपर सेट देखते चलें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 59 number, one upon three raise to the power minus one minus one upon four raise to the power minus one raise to the power whole minus one. देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन लिया गया है, मैंने घातांक से क्वेश्चन लिया है। किसी भी नंबर की पावर अगर माइनस में होती है तो वह नंबर जो होता है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में कन्वर्ट हो जाता है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो x की पावर माइनस वन थी, मैंने इसे वन अपॉन एक्स लिख दिया। इसी तरह से यदि ये वन अपॉन थ्री है तो one upon one upon three हो जाएगा, और ये वन अपॉन फोर है तो one upon one upon four हो जाएगा। ओवरऑल जो है इसकी पावर भी आपकी माइनस वन है। और देखिए हम जब वन के अपॉन में इस तरह की कंडीशन होती है तो ये थ्री आपका न्यूमरेटर में और फोर भी आपका न्यूमरेटर में कन्वर्ट हो जाएगा। थ्री में से आप फोर माइनस करते हैं तो आपका माइनस वन और minus one raise to the power minus one मतलब ये आपका माइनस वन अपॉन वन, ये आपका माइनस वन ही रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होंगे। तो इस तरह से घातांक के जो क्वेश्चन होते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए जाते हैं, लेकिन आप इस मेथड से करेंगे तो आप अच्छे से सीख जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है आपके इस लेक्चर का, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, zero point one two five raise to the power two upon three का मान है। देखिए ये भी आपका घातांक से क्वेश्चन लिया गया है। क्या आप वन टू फाइव को फाइव से अगर हम डिवाइड करते हैं तो ट्वेंटी फाइव टाइम, फिर अगेन फाइव से तो फाइव टाइम और फाइव वन जा फाइव, तो क्या मैं इसे zero point five raise to the power three लिख सकती हूँ? आप यहाँ से देख सकते हैं। और इसकी ऑलरेडी जो आपकी पावर है टू अपॉन थ्री है, तो थ्री से आपका थ्री कैंसिल होता है और zero point five raise to the power two है। अब आपके सामने दो क्वेश्चन यहाँ पर अराइज होंगे। यदि एग्जाम में इस फॉर्म में हो तो आप यहीं पर टिक करें, और यदि नहीं है तो फाइव और फाइव आपका होता है ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पर टू पावर थी इसीलिए दो अंकों से पहले यहाँ पर दशमलव हुआ। I hope कि आज के जितने भी क्वेश्चन हैं आपको सभी अच्छे से समझ में आए होंगे। हमारे ओवरऑल छः पेपर हो चुके हैं और छः पेपर में हमने आपको साठ क्वेश्चन प्रोवाइड किए हैं। इन साठ क्वेश्चन में आपके सभी क्वेश्चन बहुत डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन हैं और सभी क्वेश्चंस की यदि आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिट रहेंगे। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप पूछ भी सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो, और आप चाहें तो हर एक टॉपिक के क्वेश्चन उठा के वो भी आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो आप सभी नेक्स्ट पेपर जो होगा हमारा बहुत बहुत ही आपको जल्द प्रोवाइड किया जाएगा। इस पेपर को आप अच्छे से लगाइए और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए। जब तक आप सभी को मेरा जय हिंद, वंदे मातरम।